आदाब, नमस्कार। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel market times TV और मैं अब्दुल वाजिद चिश्ती निज़ामी। जिस तरीके से चनों को लेकर के खबरें चल रही हैं चनों के व्यापारियों के लिए, आज हम ख़ास तौर पर बात करेंगे agri farmer and trade association के चेयरपर्सन प्रेसिडेंट सुनील बलदेवा जी से। मेरे साथ इस वक्त वो मौजूद हैं और चने के बारे में कितना चना जो है बाहर से लिया जा रहा है और कितना देश के अंदर पैदावार हुई है और आने वाले समय में चने की कितनी खपत होगी या कितनी ज़रूरत है या सरकार को किस तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है, इन सभी तमाम मुद्दों पर और सवालों पर बात करेंगे। सर, अभी तो सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा, जैसे चनों की फसल है, वो फसलों का जो नुकसान रहा या क्या आप इसमें देख रहे हैं, इसके बारे में बताइए ज़रा।
पिछले तीन सालों में चने की फसल जो है वो काफ़ी अच्छी रही, क्योंकि 2019-20 में अच्छा भाव था और सरकार के जो योजना चल रही थी, अन्न योजना, जो पीएम अन्न योजना चल रही थी, उसमें चना ही बांटा जा रहा था, इसलिए सरकार भी प्रकोर अच्छा कर रही थी और सरकार इसको बांट भी रही थी गरीबों में फ्री में। तो चने की जो खपत है वो खपत अच्छी रही, लेकिन क्रॉप उससे ज़्यादा थी, इसलिए पिछले तीन साल में भाव किसानों को नहीं मिले। तो 2024 में 10-12 परसेंट की किसान ने बुआई है वो कम करी और दूसरी चीज़ों की ज़्यादा करी, क्योंकि दूसरी चीज़ों के भाव ज़्यादा थे, चने के भाव पिछले तीन साल से नहीं मिल रहे थे, इसलिए किसान जो है 10-12 परसेंट किसान जो मूव हो गए थे। बाद में वेदर कंडीशन चूँकि फेवरेबल नहीं रहा, इसलिए 10-12 परसेंट की यील्ड में कमी आ गई। एक चने की सबसे बड़ी एक ये खासियत रहती है कि यदि आप दो या तीन साल तक चने की बुआई एक ही खेत में करते रहते हो तो हर तीसरे या चौथे साल यील्ड में कमी आ जाती है। तो ये दो कारण रहा था कि 10-12 परसेंट की बुआई की कमी, 10-12 परसेंट यील्ड की कमी, तो करीबन 20-22 परसेंट की कमी जो है चने की इस बार रही थी। और हमने सरकार को इसको समय रहते अवगत करा दिया था। हमने जनवरी अप्रैल में ही सरकार को जाके ये कह दिया था कि सरकार के आंकड़े चाहे जो भी हो, जो भी कहे, लेकिन हमारे इंडस्ट्री की जो इंटेलिजेंस है वो ये कह रही है कि चने की बुआई और यील्ड दोनों कम है, जिसकी वजह से इस साल कमी रहेगी। सरकार ने हमारी बात सुनी और आपने देखा कि मई में सरकार ने import की ड्यूटी जो 60 परसेंट थे एकदम से घटा के जीरो परसेंट कर दी, जिसकी वजह से करीबन डेढ़ से दो लाख टन का चना जो है ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया का आ चुका है और बाकी भी पाइपलाइन में है। तो मुझे लगता है कि तंजानिया, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका के बाकी देशों से मिला के सितंबर तक करीबन तीन लाख टन चने का import हो जाएगा, जो एक अच्छी क्वांटिटी रहेगी। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया का एक बड़ी क्वांटिटी में फसल आ रही है जो कि करीबन 16 से 18 लाख टन कुछ भी हो सकती है, वो भी एक फसल आ जाएगी तो नवंबर के ऑनवर्ड हमें ऑस्ट्रेलिया से भी import करने में सहूलियत रहेगी और हम सप्लाई कर सकेंगे। तो ये ये कारण रहा था कि सरकार ने इसका कीमतों को एक एक सीमा तक स्टडी कर दिया। सत्तर बहत्तर के आसपास दिल्ली चल रहा है, वही लगभग चल रहा है।
उससे पहले चने के भाव सड़सठ चल रहे थे, चूँकि सरकार भारत दाल में साठ रुपये किलो दाल दे रही थी, इसलिए मार्केट में साठ रुपये किलो की दाल आ रही थी, जिससे चने के भाव दबे हुए थे। लेकिन जो ही सरकार ने भारत दाल को डिसकंटिन्यू किया, उसके बाद एकदम से जंप दिखाई दिया और अड़सठ का चना जो दिल्ली बिक रहा था, जो मंडियों में साठ इकसठ बिक रहा था, उसमें पाँच, चार पाँच रुपये किलो की तेज़ी आई। लेकिन उसके बाद सरकार ने, जैसा आपने बताया, स्टॉक लिमिट सरकार ले आई और चने और तुअर दोनों पे स्टॉक लिमिट लाने की वजह से भाव में कुछ हद तक रुकावट आई। मैं ये नहीं कहूँगा गिरावट आई है, तुअर में फिर भी गिरावट आई है। तुअर जो लेमन तुअर है उसमें सात आठ रुपये किलो की गिरावट आई है, लेकिन चने में गिरावट रुपये दो रुपये की आई है, क्योंकि एक्चुअल में चने की जो सप्लाई थी वो कम थी। सरकार ने फिर एक कदम और उठाते हुए मटर का भी import खोला और मटर के import को कंटिन्यू खोलती रही। पहले मार्च तक खोला, फिर जुलाई तक खोला और फिर अब अक्टूबर तक कर दिया। तीन बार मटर का import कर दिया। सरकार का ये मानना है कि मटर चने को सब्सिट्यूट करते हैं। मैंने कई बार टीम में भी बोला और सरकार को भी अवगत कराया, चने का सब्सिट्यूट मटर जो है एक लिमिट तक होता है, उसके बाद नहीं होता। और वो मेरी बात पुख्ता इसलिए कर रही है कि हम 19-20 लाख टन चन मटर का import कर चुके हैं, लेकिन हमारी अभी तक मटर 10 लाख टन बिकी है, 10 लाख टन पोर्ट पे ही पड़ी है। और जब हम मटर का import कर रहे थे, मटर के भाव पैंसठ रुपये थे, चने के भाव जो थे वो पचपन रुपये थे। अब चने के भाव बढ़ के सत्तर रुपये हो गया, मटर के भाव जो पैंसठ थे वो घट के सैंतीस रुपये हो गए। तो मटर कंटिन्यू घटती गई है, चने के भाव कंटिन्यू बढ़ती गई है। ये मेरा इस दावा का पुख्ता करता है कि चना और मटर सब्सिट्यूट एक लिमिट तक, एक दस बारह परसेंट तक हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। लेकिन फिर भी चूँकि मटर आ गई हमारे पास, भाव काफ़ी नीचे हैं, तो मटर दस बारह परसेंट मटर चने के मार्केट कर ले लेगा, कुछ हम import कर लेंगे। तो ऐसा करके हम यदि सप्लाई को काफ़ी हद तक मेंटेन कर पाए हैं। एक ज़रूर बात है, काबुली चना में अभी भी स्टॉक import ड्यूटी है चालीस परसेंट प्लस दस परसेंट दस परसेंट एक्स्ट्रा ड्यूटी मिले यदि मिला के हम बात करें तो चवालीस परसेंट की import ड्यूटी है। वो ड्यूटी सरकार को तुरंत हटा लेना चाहिए, क्योंकि ताकि हम रशिया से import कर सकें, क्योंकि काबुली चना अभी तक जो import हो रहा है वो सूडान जैसे देशों से हो रहा है, जहाँ पे हमें एलडीसी के अंतर्गत ड्यूटी नहीं लगती है। लेकिन वहाँ के भाव 860 डॉलर है, रशिया के भाव 740 डॉलर है। तो एक हमारे फॉरेन करेंसी का नुकसान हो रहा है, हमें माल ऊपर लेना पड़ रहा है। जो फ़ायदा हो रहा है वो कंज्यूमर को नहीं होके अफ्रीका के देशों के किसानों को हो रहा है। तो मेरी एक गुजारिश सरकार से ये ज़रूर रहेगी कि काबुली चने में ड्यूटी चार्ज ज़ीरो कर दे, ताकि जो आने वाली फसल अगस्त महीने में जो रशिया काबुली की फसल है वो करीबन हम दो ढाई लाख टन को इंडिया में मंगा सके। और त्योहारी सीजन से पहले हम चाहते हैं कि सप्लाई अच्छी बनी रहे। हम सरकार के साथ हैं, हम क्रॉप को मैनेज नहीं कर पाएंगे। क्रॉप का हमारे हाथ में नहीं है। क्रॉप क्योंकि हमारे यहाँ वेदर कंडीशन, किसानों के सोच पे काफ़ी दूसरी चीज़ों के क्या भाव है उस पर क्रॉप की जो है साइज़ रहती है। क्रॉप की साइज़ ज़रूर कम है, लेकिन फिर भी हम बाहर से या कैसे इसको सप्लाई को मेंटेन कर सकते हैं, इसका दायित्व हमारी सारी इंडस्ट्री का बनता है और हम सारी इंडस्ट्री इस बात को समझते भी हैं। इसलिए हम सरकार से गुजारिश करते हैं कि आपने देसी चने पे ड्यूटी ज़ीरो कर दी, जिसकी वजह से तीन लाख टन चना आने की संभावना त्योहारों तक हो गई है। अब यदि काबुली चनों की ड्यूटी भी ज़ीरो कर दे तो त्योहारों तक हमें और दो ढाई लाख टन की सप्लाई मिल जाएगी, ताकि हम सप्लाई को मेंटेन रख सकें।
सर, जैसे स्टॉक लिमिट हटाई गई है, इसका क्या प्रभाव पड़ा है व्यापारियों पर या क्या पड़ सकता है भावी?
जो 200 टन की लिमिट व्यापारियों के ट्रेडर के लिए की गई है वो मेरे हिसाब से कम है। 200 टन की लिमिट से होलसेलर का काम नहीं चलता है। मिलों को जो दी गई है लिमिट वो आवश्यकता से ज़्यादा है। मुझे नहीं लगता कि 90 दिन का कोई भी स्टॉक मिल वाला रखता है, तो इसको बैलेंस बनाना ज़रूरी है। मिल वालों को आप कम कर सकते हैं, ट्रेडर्स की जो स्टॉक लिमिट है उसको आप बढ़ा सकते हैं, ताकि माल का सर्कुलेट ना हो के माल जो है मार्केट में सप्लाई होए और मार्केट में आए।
जैसे बताया आपने कि ऑस्ट्रेलिया से, तंजानिया वगैरह से, विदेशों से जो चना आ रहा है, कब तक पहुंचने की उम्मीद है और कितनी संख्या में और किस क्वालिटी का या क्या भाव उसका रहेगा, कुछ इस पे जानकारी दे सकते
ऑलरेडी चना आ चुका है, दो वेसल ऑलरेडी गुजरात पोर्ट पे हैं, एक वेसल कलकत्ता पोर्ट पे आ गया है पंद्रह हज़ार टन का, एक तूतीकोरन भी बाईस हज़ार टन का माल आ गया है, तो करीबन लाख सवा लाख टन माल आ गया है।
हैं?
एक वेसल वहाँ पे लोडिंग है, करीबन सत्रह अठारह लाख टन हज़ार टन चना और पंद्रह हज़ार टन मसूर उसमें लोड होने की संभावना है। तो मुझे ये लगता है, जैसा मैंने पहले भी बोला कि तीन लाख टन करीबन ढाई से तीन लाख टन करीबन ऑस्ट्रेलिया अफ्रीका देशों से मिला के चना इंडिया में आने की संभावना बन गई है।
तो अब जैसे त्योहारों का सीज़न आने वाला है, शुरू हो चुका है, तो कितनी खपत होती है इसमें एक अंदाज़न चने की?
देखिए, मेरे हिसाब से करीबन 28 से 30 लाख टन प्राइवेट हाथों में माल है, किसानों के पास, ट्रेडर्स के पास और इंडस्ट्री प्लांट वालों के पास मिला के। सरकार के पास करीबन सात लाख टन माल है, सैंतीस लाख टन। और यदि हम import कर लेते हैं तीन लाख टन दीपावली से पहले और सात आठ लाख टन दीपावली के बाद, तो दस लाख टन यदि हम import कर लेते हैं तो मुझे लगता है कि सफिशेंट चना रहेगा जिसकी हम सप्लाई आराम से कर सकेंगे और बहुत ज़्यादा भाव बढ़ने की संभावना फिर उसके बाद नहीं रहेगी। यदि हम ये कदम नहीं उठाते हैं रशिया काबुली का, तो चना ज़रूर अस्सी या पिचासी के भाव में जा सकता है। यदि हम रशिया काबुली पे ड्यूटी काबुली चने पे ड्यूटी हम हटा लेते हैं, रसिया से काबुली चना import करने की संभावना बन जाती है, तो मुझे लगता है कि फर पिचहत्तर बहत्तर पिचहत्तर से ऊपर दिल्ली भाव ऊपर जाने की संभावना नहीं रहेगी।
तो किस जैसे बताया आपने कि किसानों ने इस बार जो है चने की खेती कम की, क्या वजह मान रहे हैं इसकी?
जैसा कि मैंने बोला, पिछले तीन महीने तीन सालों में किसानों को भाव नहीं मिले, दूसरी चीज़ों के भाव ज़्यादा थे, इसलिए किसान जो है स्विच हो गए। कुछ किसान जिनको पता है कि दो तीन साल तक एक ही खेत में यदि मैं चना कर रहा हूँ तो तीसरे साल उसकी यील्ड कम रहेगी, तो वो किसान भी स्विच हो गए। ऐसे मिला के करीबन दस परसेंट किसान जो है वो दूसरी फसल के लिए स्विच हो गए।
तो क्या मान रहे हैं कि किसान इस तरफ आएगा चने की तरफ, जिस तरीके के अब माहौल बन रहे हैं चने को लेकर के भाव में तेज़ी आएगी?
डेफिनेटली ये एक सर्कल चलता है, चूँकि इस बार भाव किसानों को अच्छे मिल गए, सरकार भी ओपन ओपन मार्केट में पैंसठ सड़सठ रुपये तक का चना खरीद रही है और सरकार ने अभी रिसेंटली मसूर, चना और उड़द का हंड्रेड परसेंट MSP देने की घोषणा की है। तो मुझे लगता है चने का भी सरकार हंड्रेड परसेंट नहीं तो फिफ्टी परसेंट घोषणा ज़रूर करेगी। फिफ्टी परसेंट माल भी यदि खरीदा जाता है किसानों को और एक अच्छे चौवन सौ चालीस के भाव में खरीदा जाता है या उससे ऊपर भाव में खरीदा जाता है, तो मुझे लगता है किसान ज़रूर आकर्षित होगा, क्योंकि किसानों को चने की खेती में ज़्यादा प्रॉफिट रहता है। तो मुझे ये लगता है कि आगे आने वाले टाइम में यदि वेदर कंडीशन सही रहती है तो हमारा किसान अच्छे से माल उगाएगा। जैसा मैंने बोला कि दो साल से तो हमारी तुअर नहीं थी, तुअर की हमारे यहाँ काफ़ी कमी रही, तुअर के भाव भी ऊपर रहे, लेकिन अब हमें तुअर की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मानसून लगभग नॉर्थ में और सेंट्रल में अच्छा रहा है, तुअर की खेती अच्छी हो रही है, बुआई हमारे किसान रिकॉर्ड तोड़ कर रहे हैं। तो मुझे ये आशा है कि और सरकार ने जो कि हंड्रेड परसेंट माल करंट गारंटी दी है MSP पे ख़रीदने की, तो मुझे ये आशा है कि इस बार हम 40 से 45 लाख टन तुअर की पैदावार कर देंगे, जो हमारी खपत के लिए यहाँ पे काफ़ी सफिशिएंट होगा। तो एक साइकिल चलता है, पहले तुअर का चला, अब चने का चला, या अगली बार चना किसान भाव देखेगा चना बोएगा, इस बार तुअर का देखा तुअर बोएगा। लेकिन ये साइकिल को हमें तोड़ना है ताकि ऐसा नहीं हो कि तीन साल तक भाव गिरते रहें, चौथे साल बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तब हम जगें और उसके बाद हम उसको बढ़ा तीस हर चौथे साल हम पैदावार बढ़ाने के बारे में सोचें और बाकी के तीन साल हम किसानों को MSP पे भाव कैसे मिले उसके बारे में सोचें। तो हमें इसके लिए बैलेंस बनाना होगा और दोनों बातों को बैलेंस बनाते हुए हमें चलना होगा और पॉलिसी बनानी होगी।
हाँ, वो ये क्योंकि रूटीन बनाना पड़ेगा चीज़ों का जिससे किसान भी कंफ्यूज ना हो। सर अभी जैसे आपने मटर का भी जिक्र किया, मटर कनाडा से भी कोई मटर आई है, कितनी आई है उसकी कोई जानकारी है?
मटर की पूर्ति के लिए जैसे
कनाडा और रसिया दोनों मिला के करीबन 21 लाख टन मटर, साढ़ा बीस इक्कीस लाख टन मटर हम import कर चुके हैं। जब से import खुला है तब से लेके आज तक हम लगभग कर चुके हैं।
हम्म, हम्म,
जैसा मैंने बोला, ये हमारी ज़रूरत से ज़्यादा मटर है, क्योंकि छः लाख टन हमारे यहाँ खुद की मटर की production है और मटर जो है करीबन डेढ़ लाख टन मतलब अठारह लाख टन साल की खपत होती है।
हम्म।
तो हमारे पास अभी मटर छब्बीस लाख टन है, आठ लाख टन हम सरप्लस में है मटर के स्टॉक में।
तो ऊपर जाने की कोई उम्मीद नहीं है, नीचे ही रहेगा क्या?
चने के भाव बहुत ज़्यादा बढ़ते हैं तो हो सकता है दो या पाँच परसेंट और मटर जो है, मटर के कंज्यूमर जो है वो, चने के कंज्यूमर जो है वो मटर की तरफ शिफ्ट हो जाए, तो मटर की डिमांड ज़्यादा आ जाए, तो हो सकता है कि कुछ भाव सौ दो सौ रुपये सुधर जाए। इसमें बड़ी तेज़ी की संभावना अब ख़त्म हो गई है और बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि इसमें जो मंदा आ रहा है उससे किसान और इंडस्ट्री दोनों को नुकसान है। सरकार को अब इसकी ज़रूरत है कि मटर का import को रोके। हमने इसके लिए सरकार को लिखा भी है, सरकार को अवगत भी कराया है, लेकिन सरकार डिसीजन लेने में देरी कर रही है। ये किसान और इंडस्ट्री दोनों के लिए घातक है। चने का यदि तेज़ी आपको रोकनी है तो आपको चने की ही import खोलना चाहिए, न कि मटर की import खोल के या मटर की बहुतायत करके आप चने के भाव को कंट्रोल कर सकते हैं। ये सोचना बहुत ही बेमानी होगा।
चलिए सर, एक आखिरी सवाल और मैं आपसे यही जानना चाहूँगा, जैसे हम देश की बात करें, मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों के मुकाबले चने की जो खेती है वो कहाँ कितनी हुई है ज़्यादातर, जो कहाँ से आया है दोनों राज्यों से?
पहले कुछ साल पहले की बात करें तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा चना होता था, उसके बाद एमपी में सबसे ज़्यादा चना होने लगा, आज महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा चना होता है। नंबर एक जो उत्पादक राज्य है वो महाराष्ट्र है, उसके बाद एमपी आता है, फिर गुजरात और राजस्थान आते हैं।
हम्म,
तो ये चार स्टेट जो है वो मेनली चने का production करते हैं और वो चने की सप्लाई करते हैं।
हम्म। तो इस बार कितना हुआ है कुछ, अगर देश की बात करें तो कितनी गाड़ियाँ, मतलब कितनी तादाद में आ रहा है अलग अलग?
मैं आंकड़ों में नहीं जाऊंगा क्योंकि इंडस्ट्री के आंकड़ों के सरकार के आंकड़ों में बहुत ज़्यादा फ़र्क है, तो मैं आंकड़ों में नहीं जाऊंगा। मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि 10 परसेंट की बुआई लगभग कम थी और 10 परसेंट की हम यील्ड मांग सकते हैं, तो टोटल मिला के नॉर्मल में, नॉर्मल यदि पाँच साल की एवरेज लेवें तो उसमें 20 परसेंट चने की इस बार जो है वो फसल कम रही है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर बात करने के लिए। देखिए, चनों से जुड़े हुए किसानों के लिए, चने की जो खेती करते हैं और जो चने का व्यापार करते हैं, उन लोगों के लिए, उन व्यापारियों के लिए ये सबसे बड़ी जानकारी है और सबसे जागरूक करने वाली खबर भी है। आप इस पूरे इंटरव्यू पर अपनी क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। दिल्ली से मार्केट टाइम्स टीवी के लिए मैं अब्दुल वाजिद चिश्ती निज़ामी।